गुड मॉर्निंग एवरीवन अभी टाइम हो रहा है पाँच बज के पंद्रह मिनट। मैं ना चार बजे से ही उठी हुई हूँ, पता नहीं नींद ही नहीं आ रही है मुझे, जबकि मैं सोई थी रात में साढ़े ग्यारह बजे और उसके बाद चार बजे की एकदम आँख खुल गई, उसके बाद नींद ही नहीं लग रही है, ऐसा लग रहा है। और फिर जब मैंने टाइम देख लिया ना तो ऐसा लगा कि अरे चार बजे सोऊंगी तो फिर पता नहीं उठ पाऊँगी, नहीं उठ पाऊँगी। फिर सिद्धार्थ के दो दो टिफ़िन तैयार करने हैं आज। एक घंटा ट्राई करती रही, नींद आए आए आए, नहीं आई तो फाइनली अब मैं उठ ही गई हूँ। वैसे तो मैंने साढ़े पाँच का अलार्म लगाया था, बट अब नींद ही नहीं आ रही तो क्या करें, तो अब <laughs> स्टार्ट करते हैं काम। एक घंटे से इधर उधर इधर उधर मैं कर रही थी कि किसी तरह मुझे नींद आ जाए तो एक घंटा डेढ़ घंटा और सो जाऊंगी ना, थोड़ी नींद पूरी हो जाएगी। कोई बात नहीं, मैं आज दिन में सो जाऊंगी because नींद पूरी करना बहुत ज़रूरी है। तो फ़िलहाल अभी खाने पीने का काम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे ज़ीरा सौंफ वाटर चढ़ा दिया है मैंने, साथ ही दूध उबलने भी चढ़ाऊँगी। और जैसा मैंने बताया कि सिद्धार्थ के लिए दो मुझे टिफ़िन प्रिपेयर करना है, तो कुछ ऐसा रखना है कि दोनों एक दूसरे से अलग हों। तो कल जैसा आपने वीडियो में देखा कि मैंने समोसे बनाए थे, तो छोले बनाए थे जो उसके साथ, वो भी रखे हुए हैं। तो एक जो टिफ़िन दूंगी उसमें छोले होंगे और एक टिफ़िन जो दूंगी उसके लिए मैं यहाँ पे पनीर प्रिपेयर कर रही हूँ, इसकी भुर्जी बना के मैं दूँगी। तो एक किलो दूध में से थोड़ा मैंने चाय के लिए साइड कर लिया है, बाकी बचे हुए दूध से मैं यहाँ पे पनीर जो है उसको सेपरेट कर रही हूँ और नींबू से कर रही हूँ, विनेगर से भी कभी-कभी कर लेती हूँ। साथ ही यहाँ जो हस्बैंड को लेकर जाना है उनको आज दाल राइस ही लेकर जाना है, उन्होंने पहले ही बोल दिया था because कुछ लाइट लेकर जाना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे मसूर की जो दाल है वो मैंने चढ़ा दी है, इसके अंदर नमक, हल्दी और हींग ये तीनों डाल करके मैं बॉईल कर लूँगी। साथ ही यहाँ पे कटिंग एंड चॉपिंग चल रही है पनीर भुर्जी के लिए। पनीर भुर्जी जो उसका दूसरा डब्बा है, दूसरा लंच बॉक्स है, क्योंकि फुल लंच बॉक्स देने हैं आज दो, तो उसके लिए बना रही हूँ। बाकी जो छोले हैं वो सुबह उसका नाइन थर्टी के आसपास एक ब्रेक होता है, बिग ब्रेक ही होता है वो भी, तो उसके लिए दे रही हूँ। तो छोले और पूरी वो खा लेगा नाइन थर्टी के आसपास। उसके बाद जो दूसरा उसका टिफ़िन है वो उसमें मैं पनीर भुर्जी और पराठे रखने वाली हूँ। तो दोनों एक दूसरे से अलग-अलग टेस्ट के होंगे तो खाने में बोरियत नहीं होगी। अगर आज ना मेरे पास ब्रेड होती तो मैं सैंडविच बना देती, बट मेरे पास ब्रेड नहीं थी। तो ये हमारी पनीर भुर्जी बन गई है, दाल भी यहाँ देखिए बॉईल हो गई है। तो इसका तड़का तो मैं बाद में ही लगाऊंगी, जब सिद्ध को छोड़ करके हम वापस आएंगे तभी लगाऊंगी, बस उबाल के मैंने रख दी है। यहाँ पे आटा लगा रही हूँ जिसके अंदर अजवाइन, नमक और साथ ही मैंने ये कसूरी मेथी है ये डाला है। इसकी पूरियाँ भी बहुत अच्छी बनती हैं, पराठे भी बहुत टेस्टी लगते हैं, तो इसी हिसाब से मैंने आटा तैयार कर लिया। राइस चढ़ा दी है, पनीर भुर्जी हो गई, आटा भी लग गया, जो भी रफली लगा है इसको स्मूथ करूँगी मैं बाद में। और छोले तो बने हुए हैं, उनको बस मुझे थोड़ा सा गर्म करना है और फटाफट पूरी बना देते हैं। एक पूरी सिद्धार्थ खा के गया था, बाकी पूरी उसकी टिफ़िन में नाइन थर्टी वाले ब्रेक के लिए रख दूँगी। और पराठे जो हमारे स्क्वायर पराठे होते हैं ना, वो मैं रखूँगी पनीर भुर्जी के साथ में।
छोले, राजमा इस टाइप की कोई चटपटी चीज़ खाओ तो कुछ मीठा खाने का मन होता है, तो बिस्किट ये वाले अच्छे लगते हैं खाने के लिए, कुछ और ना हो तो ये रख दो और ये खा भी लेगा और कुछ ज़्यादा मीठा तो खाता नहीं है ऐसे, तो मैंने बिस्किट रख दिए हैं। और ये उसका दूसरा डब्बा भी मैंने तैयार कर दिया है। पनीर भुर्जी के साथ में थोड़ा सा मैंने अचार का यहाँ पे मसाला रखा है, क्योंकि वहाँ पे वो पूरा अचार ऐसे खा नहीं पाता है, तो मसाला थोड़ा सा रख दिया है ताकि पराठे के साथ अच्छा टेस्ट आए। और बस ये दोनों डब्बे हो गए हैं रेडी। और सिद्धार्थ को हम दोनों छोड़ने गए थे, आज छोड़ करके आ गए हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने स्टार्ट किया है हम दोनों के ब्रेकफास्ट की तैयारी। बहुत ही सिंपल सा हम कर रहे हैं आज, अचार और पराठा और चाय ये करने का मन है। तो जो चाय है वो हस्बैंड उधर चढ़ा रहे हैं, वो उनका डिपार्टमेंट हो गया, चाय वही बनाने वाले हैं। और इधर मैं फटाफट हमारे लिए पराठे सेक रही हूँ। हाय एवरीवन, गुड इवनिंग। तो सुबह मैंने जो थोड़ा सा शूट किया था उसके बाद अभी मैं आपसे मिल रही हूँ। अभी शाम के ना सात बज रहे हैं। आज पूरा दिन ऐसे ही गया, जैसे मैंने बताया था ना, सुबह नींद पूरी नहीं हुई थी ढंग से। जब आपकी नींद पूरी नहीं होती है तो आपकी बॉडी और आपका दिमाग दोनों स्लो हो जाते हैं। जो स्पीड है ना, हमारी स्पीड में चलने की आदत, उस पर लग जाता है ब्रेक। तो ऐसे ही लेट लतीफ़ चल रहा था। और आज सिद्धार्थ का स्कूल एंड क्लास, उसको दो दो टिफ़िन दिए थे ना, उसके बाद वो घर आया, काफ़ी थका हुआ था। और अभी भी आज मैं कुछ अभी स्पेशल नहीं बना रही हूँ शाम को, लेकिन आपको कुछ स्पेशल चीज़ दिखाना चाह रही थी, इसलिए मैंने सोचा आप लोगों से बात करूँ। एक दो छुटुर पुटुर किचन की चीज़ें मंगाई हैं, लेकिन जो मेन चीज़ है वो है ये आ, मेरा न्यू सॉस पैन जो कि Indus Valley ब्रांड का है, और ये है Tri-ply Stainless स्टील का पैन। वैसे तो ये सॉस पैन है, लेकिन मैं इसका ज़्यादा इस्तेमाल किस चीज़ के लिए करने वाली हूँ पता है? चाय बनाने के लिए। ये T पॉट नहीं है, सॉस पैन है, तो मल्टीपल यूज़ है इसके। चाय बनाइए, दूध उबालिए, किसी तरीके का सॉस बनाना है, कुछ कुकिंग करना है, कुछ थोड़ा सा कुछ उबालना है, इस टाइप के पैन Multi-Purpose होते हैं। और साथ में अगर इस तरीके की लिड मिलती है ना, तो ये और भी ज़्यादा उसको वर्सटाइल बना देते हैं। बहुत प्यारा सा छोटू सा ये सॉस पैन है। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं फटाफट।
तो जैसा कि मैंने बताया, ये है the Indus Valley की तरफ से tri ply stainless steel sauce pan और इसमें कई कैपेसिटी हैं। ये मेरे पास छोटी वाली कैपेसिटी वाला जो है वो आया है और बहुत अच्छी इनकी जो क्वालिटी होती है स्टेनलेस स्टील की, सारे क्योंकि ट्राई प्लाई होते हैं और भी मैंने प्रोडक्ट यूज़ किए हुए हैं पहले और आपके साथ शेयर भी किए हुए हैं। पहले चलिए इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो ये कुछ इस तरीके की बहुत ही फ़ाइन प्यारी सी पैकेजिंग में आता है। ये जो बैग आता है इसको आप बाद में भी यूज़ कर सकते हो अपने कुकवेयर को स्टोर करने के लिए। और उसके बाद आपको फुल्ली अच्छी तरीके से सिक्योर करके आपका जो भी यूटेंसिल्स आपने ऑर्डर किए हैं वो मिलते हैं। और सबसे अच्छी बात है कि ये सॉस पैन के साथ में ये लिड है और ये है हमारा सॉस पैन। इसका जो हैंडल है वो ग्रीन कलर का है, काफ़ी हैवी ये सॉस पैन है, अच्छा खासा इसका वज़न है। तो आप इसमें कुछ भी कुक करते हैं, इवन आप इसमें कोई सब्ज़ी वगैरह भी छौंकते हैं तो आप आराम से कर सकते हैं, बिकॉज़ हैवीनेस इतनी है कि कुछ जलेगा चिपकेगा नहीं इसके अंदर। जैसा मैंने बताया कि एक ट्राई प्लाई कुकवेयर है, दैट मीन्स इसमें three layer of metal use है, जो कि बॉटम यानी बेस से ले करके रिम तक, पूरी जो रिम होती है वहाँ तक तीनों लेयर्स आती हैं, जो कि इवन हीटिंग करती हैं और साथ ही में कुकवेयर को और ज़्यादा मजबूत बनाती हैं। साथ ही ये कुकवेयर स्क्रैच फ्री और रस्ट रेसिस्टेंट भी है और ये hundred percent food grade material से बना हुआ है, तो इसमें किसी भी प्रकार के हार्मफुल केमिकल कोटिंग नहीं है और साथ ही ये हंड्रेड परसेंट टॉक्सिन फ्री भी है। ऐसे सेफ़ कुकवेयर में अगर आप कुकिंग करते हैं तो आपके खाने का न्यूट्रिशन 85% तक प्रिजर्व रहता है। और इस टाइप के जो कुकवेयर होते हैं वो हमारे डेली यूज़ के लिए, हमारे अर्बन लाइफस्टाइल के लिए बिल्कुल परफेक्ट है, बिकॉज़ ये बहुत ही आसानी से क्लीन भी हो जाते हैं। इसमें एफर्टलेस कुकिंग तो होती ही है, इनकी क्लीनिंग और मेंटेनेंस भी बहुत ईजी होती है। क्योंकि ये कुकवेयर काफ़ी हैवी है, इसमें three layers of metal use है, जिसकी वजह से इसमें खाना चिपकने और जलने का 90% तक खतरा कम होता है। लेकिन उसके साथ साथ इसमें कुकिंग भी बहुत ही क्विक होती है, जिसकी वजह से आप हर साल अप टू ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ तक सेव कर सकते हो। और हाँ, इसे आप सालों साल अपने किचन में यूज़ कर सकते हो, बिकॉज़ ये ऐसा कोई बर्तन नहीं है जो साल डेढ़ साल में ख़राब हो जाए। ये सालों तक, दसों साल तक आपके साथ रहेगा और साथ निभाता रहेगा।
ये गैस पे चलेगा, आपका इंडक्शन पे भी चलेगा, इसको आप ओटीजी में भी यूज़ कर सकते हैं और कैंप फायर में भी अगर आप कुछ कुक कर रहे हैं तो उसमें भी इसमें कुकिंग करके एंजॉय कर सकते हैं। कैसा लगा आपको ये सॉस पैन है ना, बहुत ही क्यूट। तो अगर आप भी इसको परचेज़ करना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही उसके आपको एक 15% का कोड भी मिलेगा जो अप्लाई करके आपको 15% डिस्काउंट मिल सकता है। सारी डिटेल डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं।
चलिए फ़िलहाल बना लेते हैं चाय। और पहले दूध गर्म किया, फिर मैंने बनाई है यहाँ पे अपने इस नए नए पैन में चाय। कुछ मीठा होना चाहिए ना पहले पहले, तो इसीलिए मैंने सोचा कि चलो चाय बना के पी लेते हैं। और उसके बाद ये वीडियो है अगले दिन का, जब मैंने ये recipe बनाई थी। काफ़ी दिन हो गए मैंने चाप नहीं बनाया था और कई लोगों ने बोला भी कि दीदी इतने दिन हो गए, आप पहले इतना फ्रीक्वेंट बनाते थे, अभी आप बना ही नहीं रहे हो। तो बहुत टाइम बाद हम लोग निकले थे बाहर तो चाप लेकर आए हैं। चाप बहुत से लोग पूछते हैं क्या होता है, तो जो सोयाबीन होती है ना, जो सोयाबीन वड़ी होती है, उसी का एक ये वेट वर्जन है। और इसमें थोड़ा मैदा भी ऑब्वियसली मिला होता है, कुछ चाप होते हैं जिसमें कम होता है, कुछ में ज़्यादा होता है। और इसके अंदर जो आप देख रहे हैं वो है आइसक्रीम स्टिक, जिसके अराउंड इसको लपेटा जाता है। और कुछ नहीं है, ये सोयाबीन और मैदा का ही मिश्रण होता है। ये बिल्कुल ये वेज होता है हंड्रेड परसेंट। तो देखने में ये ज़रूर नॉन वेज लगता है लेकिन होता है वेज। तो ये जो चाप है इनको मैं आज कट करके पीसेस में बनाने वाली नहीं हूँ, उनको मैं एज it is जैसे दिख रहे हैं ऐसे ही बनाने वाली हूँ, स्टिक भी नहीं हटाऊँगी। तो मैंने इनको पहले बॉईल कर लिया है तीन से चार मिनट नमक वाले पानी में। उसके बाद उसको ठंडा करके स्क्वीज़ करके एक साइड रख लूँगी और फिर हम इसको फ्राई करने वाले हैं। शैलो फ्राई कर सकते हैं, डीप फ्राई करेंगे तो और ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। तो इसी तरीके से मैं इनको तीन चार पाँच ऐसे लूँगी और इनको फ्राई करके निकाल लूँगी। बाय the way मैं recipe बता देती हूँ कि recipe मैं क्या बनाने वाली हूँ। तो आज मैं बनाने वाली हूँ अचारी मसाला चाप और ये मैं पैन में बनाने वाली हूँ। एक बार मैंने शेयर किया था जो मैंने ओटीजी में रोस्ट करके बनाया था, तो उस टाइप से नहीं, आज पैन में ग्रेवी वाला बढ़िया सा एकदम अलग टेस्ट वाला ये बन रहा है। बट जो बेस मसाला रहेगा वो अचार के ही टेस्ट वाला रहेगा, बट मैं उसको ना अलग तरीके से बनाऊंगी। जो पिछला तरीका था उससे बिल्कुल अलग तरीका है। तो चलिए पहले तो इनको अच्छी तरीके से फ्राई करके निकाल लेते हैं, उसके बाद हम इसको करने वाले हैं मैरिनेट। एक हम यहाँ पे प्यूरे बनाने वाले हैं जिसके लिए मैंने पैन के अंदर प्याज लिए हैं। तो ये थोड़े बड़े साइज़ के दो प्याज हैं और इसको ऐसे बस आप रफली चॉप कर लीजिए। ये प्याज ऐड कर दीजिए पानी के अंदर। एक कप पानी लिया है मैंने और इसमें फिर अदरक, लहसुन, टमाटर, यानी चार चीज़ें आपको डालनी हैं, इनको बॉईल करना है। और जब ये बहुत अच्छी तरीके से बॉईल होके सॉफ्ट हो जाएंगे तो ठंडा करके फिर आप इसको पीस करके इनका एक प्यूरे बना लीजिए। तो ये हम यूज़ करने वाले हैं चाप में।
चलिए अब मैरिनेशन की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिया है लगभग थ्री फोर्थ कप के आसपास ये दही होगा, बहुत ज़्यादा हमको नहीं चाहिए, बस इतना चाहिए कि पूरा लिपट जाए चाप के ऊपर। उसके बाद ये वो मसाला है जो मैंने जब आम का अचार बनाया था उस समय यही मसाले के साथ मैंने आम का अचार डाला था। तो ये थोड़ा ज़्यादा था तो मैंने हल्का सा अलग निकाल के रख लिया था इस टाइप की रेसिपीज़ बनाने के लिए। तो मैं लिंक दे दूँगी वो अचार वाली रेसिपी का नीचे जिसमें मैंने जो वीडियो है उसका लिंक दे दूँगी सो that आप ये रेसिपी देख सकें। इस दो चम्मच अचार के मसाले के साथ मैंने धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर और हल्दी का पाउडर भी थोड़ा थोड़ा इसमें ऐड किया है। साथ ही में लास्ट में गया है ये चाट मसाला। और यहाँ पे दो चीज़ें ना मेरे दिमाग से बिल्कुल ही स्किप हो गई इसमें डालना, वो था हरा धनिया और साथ में कसूरी मेथी जो होती है वो भी आप डाल सकते हो। उसके बाद मैंने यहाँ पे सादा नमक ना डालते हुए मैंने यहाँ पे काला नमक डाला है। बिलीव मी, काले नमक का टेस्ट बिल्कुल डिफरेंट आता है, बहुत अच्छा तंदूरी सा टेस्ट आएगा, तो काला नमक ज़रूर डालिएगा। और यहाँ पे अचार का थोड़ा जो पका हुआ मसाला है, जो अचार के साथ थोड़ा बन चुका है, वो थोड़ा मसाला और उसका ऑयल लिया है मैंने। अगर ये मसाला, ये ऑयल आपके पास नहीं है तो सिर्फ सादा जो सरसों का तेल होता है वो आप यहाँ पे डाल दीजिए, अदरवाइज़ आप बटर भी यूज़ कर सकते हैं। बस ये सारी चीज़ें हमारी तैयार हैं। मैंने बताया दो चीज़ें आप और इसमें ऐड करना, धनिया और कसूरी मेथी। बाकी ये सारा मैरिनेशन तैयार है। इसमें जो हमने चाप फ्राई की है उनको आप मैरिनेट कर दीजिए और ये अगर आप तीन घंटे दो घंटे कर सकते हैं तो बहुत अच्छा होगा। जितना भी ये टेस्ट है मैरिनेशन का, फ्लेवर्स हैं, चाप के अंदर तक भर जाएंगे। बट अगर आपके पास टाइम नहीं है तो हाफ एन आवर कम से कम आप इसको मैरिनेट करके ज़रूर रखें। तो इसको मैं साइड में रख देती हूँ और यहाँ पे एक बार चेक कर लेते हैं जो हमने ये प्यूरे के लिए रखा था, प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन, ये सारी चीज़ें अच्छे से देखिए सॉफ्ट हो चुकी हैं। तो इसको हम रख देते हैं ठंडा होने के लिए साइड में, बाद में हम इसको पीस लेंगे। और अभी हम सब्ज़ी को तड़का देने की तैयारी स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे तेल लिया है, आप इसकी जगह बटर या घी भी ले सकते हैं। इसके अंदर थोड़ी सी लौंग, इलायची, दालचीनी और बड़ी जो इलायची होती है वो एक सिंगल मैंने वो ली है, क्योंकि इसके अंदर ऑलरेडी अचार का इतना फ्लेवर है कि हमें बहुत ज़्यादा मसाले वसाले ये जो होते हैं ना, इनसे फ्लेवर देने की ज़रूरत नहीं है। तो थोड़ा बहुत जो उस मसाले में कमी थी वही बस मैंने यहाँ पे ऐड की है। और एक प्याज को मैंने महीन चॉप करके ले लिया है। इसको थोड़ा सा भून लेंगे, हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा। फिर हम इसके अंदर ऐड कर देंगे ये जो हमारी प्यूरे है जो हमने उबाल करके सारी चीज़ों को बनाया है। इससे क्या होता है आप आगे देखेंगे कि इतना अच्छा टेक्सचर आता है ना ग्रेवी का, इतना खिला खिला, इतना रिच जैसा, जबकि हम इसमें मलाई वलाई कुछ यूज़ नहीं करेंगे फिर भी बहुत बढ़िया सा देखने में आपकी चाप लगने वाली है। तो इसीलिए हम ये प्यूरे की फॉर्म में टमाटर प्याज को यूज़ कर रहे हैं, ना ही ना कि इसको पीस के या ना ही इसको चॉप करके। फिर यहाँ पे देखिए जब हमारा जो प्यूरे है उसमें से हल्का हल्का जो ऑयल है वो सेपरेट होने लगा था तो उस टाइम फिर हमने जो मैरिनेट की हुई हमारी चाप है ये ऐड कर दी हैं। अब इस स्टेज पे देखिए आपने इसमें नमक भी ऐड किया हुआ है, सारे मसाले भी डाले हुए हैं, तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। नमक कम लग रहा है तो ऐड कर दीजिए, अदरवाइज़ इसको भून लीजिए अच्छी तरीके से। हमने इसमें दही यूज़ किया हुआ है मैरिनेशन में, तो दही में से जब तक थोड़ा सा ऑयल सेपरेट नहीं होने लगता उस टाइम तक आप इसको लगातार भूनते रहिए हाई फ्लेम पे। जैसे ही आपको लगे कि हाँ भाई अब ऑयल हल्का सेपरेट हो रहा है दही में से, तो आप इसमें पानी डाल दीजिए और इसको एक बॉयल यानी खदका लगा दीजिए और बस ये हमारी अचारी मसाला चाप बनके तैयार हो जाएंगी। ये तीखी चटपटी चाप रेसिपी बहुत ही यमी लगती है। रोटी, चपाती, फुल्का या रुमाली रोटी बना सकते हैं, तंदूरी रोटी बना सकते हैं, तो उसके साथ आप इसको एंजॉय कीजिए। थोड़े से लच्छा प्याज के साथ में आपको मज़ा आ जाने वाला है। तो ये देखिए हमारी जो ग्रेवी वाली सब्ज़ी है बिल्कुल बनके तैयार है और बहुत टेस्ट वाइज अच्छी बनी थी, इसको ट्राई कीजिएगा। मैंने इसको सर्व किया है सिंपल रोटी के साथ में और साथ ही ये जो मसाला प्याज होते हैं, लच्छा प्याज, इसके साथ। और ये अपने आप में ही पूरा मील है, बहुत टेस्टी ये लगता है खाने में। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे बताइएगा ज़रूर। अच्छी लगी हो तो लाइक दिए बिना मत जाइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye.